Hello friends, welcome back to my channel English learning with Pooja. तो आज हम सीखेंगे 50 tools name English and Hindi. तो चलो शुरू करते हैं। तो आज का फर्स्ट वर्ड है आरी। आरी को हम इंग्लिश में कहेंगे सो। कीलक को हम इंग्लिश में कहेंगे क्लैंप। करगा को हम इंग्लिश में कहेंगे लूम। दिशा सूचक यंत्र को हम इंग्लिश में कहेंगे कंपास। कुदाली को हम इंग्लिश में कहेंगे स्पेड। स्पेड मतलब कुदाली। कुल्हाड़ी को हम इंग्लिश में कहेंगे एक्स। कैंची को हम इंग्लिश में कहेंगे सीजर्स। गोनिया को हम इंग्लिश में कहेंगे ट्रायंगल। गोल रंदा को हम इंग्लिश में कहेंगे बीट प्लान। चौसा को हम इंग्लिश में कहेंगे रेस्प। छुरा को हम इंग्लिश में कहेंगे डेगर। छेनी को हम इंग्लिश में कहेंगे कोल्ड चीजेल। पत्थर की छेनी को हम इंग्लिश में कहेंगे स्टोन चीजेल। सुआ को इंग्लिश में कहेंगे ओल। चप्पू को इंग्लिश में कहेंगे और। तराजू को इंग्लिश में कहेंगे बैलेंस। छटाई की कैंची को हम इंग्लिश में कहेंगे प्रूनिंग सीयर। दराती को हम इंग्लिश में कहेंगे सिकल। निहाई को हम इंग्लिश में कहेंगे एनविल। पतवार को हम इंग्लिश में कहेंगे रेडर। प्रकार को हम इंग्लिश में कहेंगे डिवाइडर। समतल मापने के यंत्र को हम इंग्लिश में कहेंगे स्प्रिट लेवल। पेच को हम इंग्लिश में कहेंगे स्क्रू। पेचकस को हम इंग्लिश में कहेंगे स्क्रू ड्राइवर। बर्मा को हम इंग्लिश में कहेंगे ऑगर। बर्मी को हम इंग्लिश में कहेंगे ड्रिल। सिकंजा को हम इंग्लिश में कहेंगे वाइस। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक, शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो नेक्स्ट है बदिया। बदिया को हम इंग्लिश में कहेंगे स्टॉक एंड डाइज। लकड़ी के हथौड़े को हम इंग्लिश में कहेंगे मेलेट। मेलेट मतलब लकड़ी का हथौड़ा।
हथौड़ी को हम English में कहेंगे हैमर। रेती को हम English में कहेंगे फाइल। रंभा को हम English में कहेंगे डिबल। लंगर को हम English में कहेंगे एंकर। साउल को हम English में कहेंगे प्लम्बाइन। हथकल को हम English में कहेंगे स्पैनर। हल्का फार को हम English में कहेंगे प्लाउसेयर। कील को हम English में कहेंगे नेल। लोहा काटने की आरी को हम English में कहेंगे हैक्सो। मापन आरी को हम English में कहेंगे चेनसो। नापने के फीते को हम English में कहेंगे टेप मेजर। पांचा को हम English में कहेंगे रेक। रेक मतलब पांचा। खुरचनी को हम English में कहेंगे स्क्रेपर। रेगमाल को हम English में कहेंगे सैंड पेपर। औजार का डिब्बा को हम English में कहेंगे टूल बॉक्स। पाइप को कसने का उपकरण को हम English में कहेंगे पाइप रिंच। पकड़ सरोता को हम English में कहेंगे वाइस ग्रिप्स। प्लास को हम English में कहेंगे प्लायर। नुकीला प्लास को हम English में कहेंगे नीडल नोज प्लायर, मतलब नुकीला प्लास। चक्की को हम English में कहेंगे ग्राइंडर। गोंद बंदूक को हम English में कहेंगे ग्लू गन। सीढ़ी को हम English में कहेंगे स्टेप लेडर। स्टेप लेडर मतलब सीढ़ी। Thank you for watching. इसी तरह की मेरी नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।